सबसे पहले तो मैं bodybuilding के अगेंस्ट में नहीं हूँ, लेकिन ये वीडियो आपकी अवेयरनेस के लिए बनाना बहुत जरूरी था, इसको लास्ट तक देखिएगा। What is a beauty family, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप लोग का एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज की वीडियो का टॉपिक, जैसे कि आप लोगों को थंबनेल से पता लग गया होगा, bodybuilding is in danger. Video के थंबनेल में जो आपने फोटोज देखी उनमें से कुछ फेमस बॉडी बिल्डर्स को मैं लेकर आप लोगों को समझाना चाहूंगा। उनकी लाइफ से एटलीस्ट हम सीख सकते हैं, जो नहीं रहे हमारे बीच में, लेकिन उनकी लाइफ से हम काफी कुछ सीख सकते हैं। तो प्लीज इस वीडियो को जितना ज्यादा आप लोग शेयर कर सकें अपने जिम गोअर्स के साथ में, या फिर जो लोग स्टेरॉइडल यूज की तरफ जा रहे हैं इस प्रोफेशन में ना भी होते हुए, मतलब bodybuilding के कॉम्पिटिशन्स में आपको नहीं उतरना है लेकिन फिर भी इस लाइन की तरफ जा रहे हैं, और कैसे उनके कोचेज हैं, कैसे उनके ट्रेनर्स हैं, और इस चीज़ की नॉलेज ना होते हुए कई लोगों को पता भी नहीं है कि क्या यूज कर रहे हैं, क्या उनके अंदर मतलब डाला जा रहा है, फिर भी वो उस चीज को कंटिन्यू कर रहे हैं just to get big and just to get muscular and attain that monstrous physique. सबसे पहली बात तो मैं स्टार्टिंग में भी आपको बोला कि bodybuilding के अगेंस्ट में नहीं हूं, steroids के अगेंस्ट में नहीं हूं। बात यह है कि अगर आपको इस फील्ड में जाना है, इस प्रोफेशन में उतरना है, मान लीजिए आप मॉडलिंग कर रहे हैं या फिर आप bodybuilding कंपटीशन में हैं, या आपको इस लाइन को एज अ प्रोफेशन आपने इसको चुन लिया है, तो आपको स्टेरॉइडल यूज पर जाना ही पड़ेगा अनफॉर्चुनेटली। लेकिन मैं उन लोगों को स्पेशली बताना चाहता हूं, एक तो ये उन लोगों के लिए भी है जो bodybuilding कॉम्पिटिशन्स में है, तो इसलिए इसको सबको शेयर करना, लेकिन जो बहुत ओवरडोज अब्यूज कर रहे हैं अपनी बॉडी को, ये जानते हुए भी कि ये आपको एक दिन, मैं वर्ड यूज करना चाहता हूं, किल कर सकता है। और उन लोगों के लिए भी जो इस प्रोफेशन में नहीं है लेकिन इसमें उतर रहे हैं, आपको अवेयरनेस देना चाहता हूं। मैं ज्यादा बातों से टाइम वेस्ट करना नहीं चाहूंगा। सबसे पहले बात करेंगे सेड्रिक मैकमिलन के बारे में। आप लोग जानते होंगे रिसेंटली उनकी डेथ हुई है, अभी कुछ टाइम ही हुआ है, और उनकी डेथ आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताना चाहता हूं। कुछ बॉडी बिल्डर्स की लाइफ से हम लोगों को कैसे सीखना चाहिए। सेड्रिक एक बहुत बड़े, एक बहुत ह्यूज बॉडी बिल्डर थे जो ओलंपिया लेवल के थे, बहुत हैवी और बहुत मैसिव बड़ा उन्होंने अपने आप को बना रखा था। उनका फ्रेम, उनका स्ट्रक्चर, मसल मास ओवरऑल बहुत ज्यादा ह्यूज थे। लेकिन कोई बात नहीं, बात मेन ये है, लोगों को अगर पता हो तो उनकी डेथ कौन सी एज में हुई, 44 में। 44 एज में, आप खुद सोचिए 44 एक कोई बहुत ज्यादा ओल्ड एज तो नहीं है, है ना। लेकिन उनकी डेथ हुई हार्ट अटैक से। हार्ट अटैक भी कब आया?
ट्रेडमिल पर रनिंग करते हुए। लोग फिटनेस लाइन में क्यों जाते हैं? लोग रनिंग क्यों करते हैं? लोग जिम में क्यों जाते हैं? कोई मरने के लिए जाता है क्या? नहीं, लेकिन आप लोग खुद सोचिए, ये बॉडी बिल्डर्स जो अपना इतना ज़्यादा ध्यान रखते हैं एक एवरेज पर्सन से, मेरे अकॉर्डिंग 80 टू 90 परसेंट क्या खाना है क्या नहीं खाना, आ, कितनी ट्रैकिंग है, हाईली क्वालिफाइड डॉक्टर्स इनकी सारी ट्रैकिंग करते हैं, क्योंकि इनके पास भाई नॉर्मल बंदे के पास तो पैसा भी नहीं होता, लेकिन ये सब चीजें ट्रैक करवाते थे अपनी हार्ट हेल्थ, इनका कोलेस्ट्रॉल लेवल है ना, वही मैंने बताया कार्डियक हेल्थ इनकी, इनके टेस्टोस्टेरोन्स, इनका ब्लड वर्क टोटल तरीके से सब कुछ होता था। उसके बाद भी अपनी अर्ली एजेस में डेथ इनकी हो रही है। सेड्रिक एक बहुत बड़ा हमारे बीच में एग्जाम्पल है, ट्रेडमिल पर दौड़ते हुए इनकी डेथ हुई। रीजन क्या है? Heart attack. Cedric की अगर आप लोगों को स्टोरी पता होगी तो सेड्रिक को कुछ टाइम पहले ही डॉक्टर्स ने वार्निंग दे दी थी कि प्लीज आप जिन ड्रग्स को यूज कर रहे हैं, यानी कि steroids को यूज कर रहे हैं, इसको आप स्टॉप कर दीजिए। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी इसको और ज्यादा इंटेक नहीं कर पा रही है। आपको पता होगा सेड्रिक ने कुछ टाइम पहले वीडियो भी डाली थी, खुद अपना मतलब व्लॉग डाला था उन्होंने कि मैं आप लोगों को ये प्रॉब्लम बता रहा हूं अपनी कि मेरे पेट के अंदर अब खाना नहीं रुक रहा है। ये प्रॉब्लम उनको हुई कि मेरे, उन्होंने बताया कि मेरे पेट के अंदर खाना नहीं रुक रहा, कुछ भी खा रहे हैं एकदम से बाहर वॉमिट हो रही है। कोई खा, मतलब सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन खाने के बाद कोई भी सॉलिड फूड खा रहे हैं ना तो खाते ही एकदम से वॉमिट हो रही है। अब इतने बड़े हैवी फिजिक के साथ में कोई बिना खाए तो रह नहीं सकता, तो वो लिक्विड फॉर्म में फूड्स को ले रहे थे, वो गेनर्स को ले रहे थे अपनी कैलोरीज पूरी करने के लिए। लेकिन इतनी ज्यादा प्रॉब्लम होने के बाद भी डॉक्टर्स ने मना कर दिया कि प्लीज आप इसको स्टॉप कर दो। वो चाहते तो थोड़ा सा अपने आप को नीचे लाकर मेंस फिजिक, सॉरी मेंस नहीं, क्लासिक फिजिक में कंपीट कर सकते तो उनकी तो पहले से इतना अच्छा स्ट्रक्चर था, लेकिन नहीं, उनको वही bodybuilding हैवी वेट का ओलंपिया का लेवल का वही चाहिए था जो कि उनको हमारे बीच में से ले गया। मतलब ये वही बात है कि आप लोग खुद सोचिए, हम लोग, आप लोग में से काफी लोग अभी भी यही बात बोल रहे हैं कि अरे हमें क्या फर्क पड़ता है, बहुत से हैं जो नहीं मर रहे हैं, कई लोग तो अभी भी जी रहे हैं। बात ये उन लोगों से पूछिए जिनकी फैमिली से ऐसा ऐसा हुआ है। आपको पता नहीं, कोई ऐसा व्यक्ति जब फैमिली से चला जाता है तो पूरी फैमिली टर्न हो जाती है, सब कुछ बदल जाता है। 44 की एज में वो चले गए, उनके, आ, उनकी वाइफ, उनके बच्चे, सब कुछ एक टर्निंग पॉइंट पर आ गया होगा। बात करें हम लोग रिच पियाना की, आप अच्छी तरीके से जानते हैं, इतना मॉन्स्ट्रस फिजिक थी और इतने ज्यादा स्टेरॉइडल यूज उन्होंने कर रखे थे कि आप लोग यकीन नहीं मानेंगे, और उसी वजह से उनकी steroids की वजह से उनकी डेथ हुई।
उनको बेहोश होते रहते थे बार बार ठीक है, आप लोग अगर उनकी वीडियोस देखें खड़े खड़े बेहोश हो रहे हैं, ऐसे झूल रहे हैं, ऐसे ऐसे करते करते। इतना ज़्यादा उनको steroids ने आ, उनकी बॉडी को हार्म कर दिया था, लेकिन फिर भी उसकी एक तरह से एडिक्शन हो जाता है। बिना उसके फिर वो नहीं कर पा रहे थे एक्सरसाइज, बिना उसके वो और हैवी कर रहे हैं और हैवी कर रहे हैं। वो माइंडसेट ऐसा बना देता है ये कि आप मजबूर हो जाते हैं लेने के लिए। आपके बिलोंगिंग्स, आपकी फैमिली, आपके बच्चे, इन सब चीजों के, आपके पेरेंट्स, इन सबसे ज्यादा मैं एक तरह से कह सकता हूं इन लोगों की वैल्यू से ज्यादा steroids को समझने लग जाते हैं। ऐसा माइंडसेट हो जाता है। क्यों? वो फैमिली के बारे में नहीं सोचेंगे कि अगर मेरे को कुछ हो गया तो मेरी फैमिली का क्या होगा, मेरे पेरेंट्स का क्या होगा, मेरे फ्यूचर का क्या होगा। नहीं, लेकिन उन्हें बस एक फिजिक चाहिए, उन्हें steroids का यूज करना है, मरने के लिए भी तैयार है। मेरा सवाल ऐसे लोगों से ये है, आप लोगों से भी ये है जो इस लाइन पे हैं और अपने आप को बहुत ज्यादा ओवरडोज और हैवी यूज कर रहे हैं इन सब चीजों का, देखिए क्या आपकी फैमिली से बढ़कर है, क्या आपकी लाइफ से बढ़कर है, क्या आपकी फ्यूचर से ज्यादा है ये सब? इसको एक फिटनेस लाइन माना जाता है और हम लोग आज के टाइम पे देख पा रहे हैं कि कितनी ज्यादा डेथ हो रही है। बात करूंगा मैं शॉन रोडन की। शॉन रोडन 46 की एज में उनकी डेथ हुई। मेरे पर्सनल फेवरेट बॉडी बिल्डर थे, इतनी ऑसम उनकी फिजिक थी, स्लिम उनकी वेस्ट थी, ओवरऑल इतना बिग बॉडी थी, लेकिन बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा ओवर बॉडी नहीं थी। जैसे आ, आ, मुझे माफ करिएगा, मैं खुद पसंद करता हूँ रोनी, रोनी को और जे कटलर को और बिग रैमी और ये सारे जो रोली विंकलर हैं, इन सबको पसंद है, पर बहुत ही ज्यादा मैसिव इनकी बॉडी है। मुझे पर्सनली इतनी ज्यादा मैसिव पसंद नहीं है। शॉन रोडन मुझे बहुत पसंद थे, जिनकी बहुत स्लिम वेस्ट थी और ओवरऑल एक स्ट्रक्चर्ड बॉडी थी। और जब उनकी वो ओलंपिया जीते थे 2018 के अंदर, मुझे बहुत अच्छा लगा कि शायद ये एरा अब चेंज होगा, इतना ज्यादा जो बड़ा फिजिक होती है उससे चेंज होकर एक अच्छे स्ट्रक्चर्ड फिजिक पे ये ओलंपिया लेवल चला जाएगा। उसके दो साल बाद हार्ट अटैक से उनकी डेथ हुई। और रीजन क्या था आप हम, हम सब जानते हैं। आप लोग ज्यादातर देखेंगे जो भी स्टेरॉइडल यूज से डेथ होती है बॉडी बिल्डर्स की, सबकी डेथ हार्ट अटैक से होती है। अब मैं आपके सामने बात कर रहा हूं जॉन मीडियोस के बारे में। bodybuilding इंडस्ट्री उन्हें द माउंटेन डॉग के नाम से जानती है। इतने ज्यादा हम्बल पर्सन थे, इतने काइंड थे, उनकी वीडियोस को देखकर भी समझ में आता था ये सच में बहुत हम्बल पर्सन है। बहुत अच्छी और बहुत नॉलेजेबल वीडियोस देते थे। मैंने खुद उनसे काफी कुछ सीखा है। मैं आपको पर्सनली बता रहा हूं, मैं उन्हें फॉलो करता था। उनकी आ, खुद से जो वो एक एक चीज बताया करते थे इतना, और, और उनके जो फ्रेंड्स हैं, जो उनके जानते हुए लोग थे, उनसे भी उनका रिव्यू यही मिला कि बहुत ज्यादा काइंड और बहुत ज्यादा लविंग पर्सन थे, बहुत हम्बल पर्सन थे। उनकी भी डेथ ब्लड क्लॉटिंग की वजह से हुई। 49 की एज में उनकी डेथ हुई।
आप लोग सोचिए, उनको हार्ट अटैक आया पहले, उसके बाद 18 महीने बाद उनकी ब्लड क्लॉटिंग से डेथ हुई। और रीजन आप अच्छी तरीके से जानते हैं ब्लड क्लॉटिंग किस वजह से हुई उनको। तो इतने अच्छे और इतने नॉलेजेबल पर्सन अपनी अर्ली एजेस में जा रहे हैं, इससे एटलीस्ट और कुछ नहीं तो हम सीख सकते हैं। सही नॉलेज तो एटलीस्ट हम आगे लोगों को बांट सकते हैं। लेकिन नहीं, आज भी लोग यही, काफी सारे लोग यही बोलेंगे बिना इसके नहीं बॉडी बनने वाली है। और दूसरा आ, क्या कहेंगे कि सब थोड़ा ना मर रहे हैं, काफी लोग ले रहे हैं, हजारों लाखों लोग ले रहे हैं, अगर कुछ मर गए तो ऐसा। मैं आपको इस बारे में भी बताऊंगा, कुछ लोग सोच रहे हैं ना कि लेने के बाद में वो फिजिक, वो साइज, वो सब कुछ हमेशा बना रहेगा। अगर आपको ऐसा बताया जा रहा है तो मैं इसका आपको लाइव एग्जांपल अभी इसी वक्त दे रहा हूं। और उससे पहले मैं बात करना चाहूंगा एक फीमेल बॉडी बिल्डर, उनका नाम कैसे प्रोनाउंस करें मुझे आइडिया नहीं है, शायद ओडालिस, ओडालिस सैंतोस, मैं इस तरह से कर रहा हूं, आप लोग गूगल करके उन्हें सर्च कर सकते हैं। अभी रिसेंटली उनकी डेथ हुई है। उनका नाम आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि उनकी पहले एज सुन लीजिए। 23 की एज में उनकी डेथ हुई, 23 साल की वो लड़की, बच्ची भी बोल सकते हैं, ओडालिस सैंतोस bodybuilding लाइन में थी, काफी ज्यादा रिप्ड फिजिक थी उनकी, मतलब फैट परसेंटेज बहुत ज्यादा डाउन था, काफी मस्कुलर उन्होंने अपने आप को बना रखा था। रीजन पाया गया, डॉक्टर्स ने बताया कि इनकी डेथ इनके ब्लड के अंदर जो ड्रग्स थे उसकी वजह से हुई है। उन्होंने अपने स्वेट ग्लैंड्स को भी रिमूव करवा दिया था और उसके बाद में उनकी इस तरह से डेथ हुई। अब इतनी छोटी छोटी एज के लोग भी इस ड्रग्स की वजह से, इन steroids की वजह से जा रहे हैं। और भी ऐसे कितने सारे बॉडी बिल्डर्स हैं। अब मेरा उन लोगों को जवाब जो लोग बोलते हैं कि जे कटलर को देखो, आर्नोल्ड को देखिए, और क्या हो गया, आप, आपको मैं एक वीडियो का सजेशन दे रहा हूं, सेथ फेरोस करके आप लोग सर्च करना यूट्यूब पर, गूगल भी कर सकते हैं। Seth Feroce professional Olympia level के बॉडी बिल्डर हैं। उन्होंने अभी रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी, steroids will kill you. आप लोग कुछ भी अगर सेथ फेरोस भी नहीं डाल रहे हैं यूट्यूब पर, यूट्यूब पर डालिए steroids will kill you, उसमें ही आ जाएगा, सेथ फेरोस की वीडियो आएगी। उन्होंने खुद व्लॉग कर कर इसको एक्सप्लेन कर कर, जो आप लोग मेरी बात तो मानेंगे क्योंकि मेरी कोई रीच नहीं है, मैं कुछ प्रोफेशनल इस लाइन पर बॉडी बिल्डर नहीं हूं, कुछ नहीं हूं ना, लेकिन वो ओलंपिया लेवल के मैसिव बॉडी बिल्डर हैं, वो इस चीज को ओपनली रिवील कर रहे हैं। gregdoucette की आप लोग वीडियो देखिए, उन्होंने सेथ फेरोस के steroids will kill you की भी अपने तरफ से my personal opinion भी दे रखा है। gregdoucette को तो आप अच्छी तरीके से जानते होंगे, उनकी देखिए, उन्होंने ओपनली बोला कि आपको steroids मार देगा। क्यों उन्होंने ऐसा बोला? क्योंकि उनको हार्ट अटैक आया, डॉक्टर्स ने बोला आप बिल्कुल बॉर्डर पर बचे हैं, आपकी लाइफ यहीं पर खत्म हो जाती। वो डर गए। उन्होंने बोला जब मैं steroids का हैवी यूज कर रहा था, इतने सारे सॉल्ट्स पर था, इतने ज्यादा ड्रग्स पर था, मैं एक बार को भूल गया था कि मेरी फैमिली भी है, मैं भूल गया था मेरी बच्चे हैं, मेरी वाइफ है, मुझे आगे इनको सबको देखना है, वो मेरे ऊपर उम्मीद करके बैठे हैं, मैं ये सब कुछ भूल गया था। मतलब वो कहना चाहते हैं कि इस सब की, इन सब की वैल्यू से ज्यादा मुझे बस बड़ा दिखना था, मुझे मैसिव होना था। लेकिन जब उनकी बॉडी के साथ में ऐसी प्रॉब्लम हुई तो उन्होंने ये बात बताई और बोला कि मुझे एक हेल्दी लाइफ जीनी है अब, और अब वो एचआरटी के ऊपर है। अब उनको लाइफ टाइम इसी H R T T R T therapies के ऊपर रहना पड़ेगा। मैं आपको बात बता रहा था, ग्रेग ग्रेग डूसेट का आप देखिएगा, वो भी एक आई बी प्रो एथलीट हैं, ठीक है, वो भी एचआरटी के ऊपर है लाइफ लॉन्ग। ये बॉडी बिल्डर्स जो ये मैसिव फिजिक इन्होंने स्टेज पर आपको दिखाई है ना, और कई कई आठ आठ दस दस साल तक इन्होंने अपने अंदर स्टेरॉइड डाले हैं। आप लोगों को लग रहा होगा कि अभी भी इनका साइज ठीक है, ये वो है, ये सब एचआरटी के ऊपर है। हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी इसको बोलते हैं, या फिर TRT testosterone replacement therapy. Jay Cutler, आप लोग सोच रहे होंगे जे कटलर इतने ज्यादा मैसिव बॉडी बिल्डर थे, रोनी कोलमैन के टाइम के थे, उनको टक्कर दिया करते थे, है ना। और अभी भी आप उन्हें देखें तो काफी एज हो रही है उनकी, और अभी भी काफी अच्छा साइज पैक कर रखा है उन्होंने तो, है ना। तो आप लोग एक बार उनकी वीडियो देख लें, इस चीज पर रिसर्च कर लें, वो लाइफ लॉन्ग एचआरटी के ऊपर हैं। ये क्या होती है कि उनको अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन वीकली इंजेक्ट करवाते रहना होगा जब तक वो जिंदा है। उनका नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बनना बंद हो चुका है, जो बॉडी नेचुरली टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करती है, जो आपको टेस्टोस्टेरोन के बारे में अच्छी तरह से पता होगा। एक मेल हार्मोन है, एक नॉर्मल आपकी मसल बिल्डिंग के लिए, सेक्स लाइफ के लिए, काफी सारी चीजों में टेस्टोस्टेरोन बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, बनना बंद हो चुका है। gregdoucette हो गए, ये सबको नॉलेज इस टाइम पर दे रहे हैं, लेकिन खुद एचआरटी के ऊपर है और लाइफ लॉन्ग इनको एचआरटी पे रहना होगा। डॉक्टर्स कह रहे हैं कि आपको एचआरटी ना लेने से ज्यादा आपके लिए एचआरटी लेना अब जरूरी है, क्योंकि तभी आप प्रॉपरली फंक्शन कर पाएंगे। सारे बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स जो अभी भी अपना साइज थोड़ा बहुत मेंटेन करके रख रहे हैं, आप लोग भ्रम में मत रहिए कि उन्होंने बना लिया साइज और उनका वैसा का वैसा, ऐसा हो ही नहीं सकता। एचआरटी के ऊपर हैं ये लोग। वीडियो ऑलरेडी बहुत ज्यादा लंबी हो चुकी है, मैं नहीं चाहता था कि इसको इतना ज्यादा लंबा करूं, लेकिन ये एक फ्रस्ट्रेशन थी जो मुझे आप लोगों को देनी थी। अगर आप लोग इसके शेयर करेंगे तो आप औरों को भी शायद बचा सकते हैं, शायद उनका माइंडसेट चेंज कर सकते हैं। देखिए, मैंने स्टार्टिंग में भी बोला कि अगर आप लोग कंपीट करते हैं, अगर आप लोग को इस लाइन पर जाना ही है तो आपको यूज करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी किसी अच्छे ट्रेनर के नीचे किसी अच्छे कोच के जो अच्छे ही नॉलेज, सही नॉलेज आपको दे। पहले तो खुद अपनी नॉलेज बढ़ा लो प्लीज, उसके बाद सही कोच हायर करिए। ऐसा ही नहीं खाली कोच पे, क्योंकि कई सारे कोच मैंने देखे हैं जो गलत नॉलेज देते हैं। दस दस पंद्रह बीस बीस साल पुराने कोचेस खुद, उनको खुद को इतनी ज्यादा डीप नॉलेज नहीं है। क्यों? क्योंकि पुराने टाइम के हैं और स्टडीज आजकल की कर नहीं रहे हैं, साइंटिफिक रिसर्चेस पढ़ नहीं रहे हैं, आर्टिकल्स पढ़ नहीं रहे हैं, है ना। और ऐसे ऐसे जो लाइफ प्रूफ हो रहे हैं, इनसे कुछ सीख नहीं रहे हैं। बस जो उनके पुराने टाइम पर जो यूज किया जाता था वो सब कुछ उनका हो रहा है। वो तेईस साल की लड़की का आपको एग्जाम्पल दिया, इतनी ज्यादा रिप्ड और मस्कुलर कैसे हो सकता है? होपफुली क्लेनबुटेरोल यूज किया होगा, विंस्ट्रॉल यूज किया होगा, और इतने सालों तक उन्होंने यूज किया है, यानी कि तेईस साल की उम्र में इतने साल तक यूज किया है, तो सोचो शायद सोलह सत्रह साल की उम्र से यूज करना शुरू कर दिया था। डॉक्टर्स ऐसा करें, हेवीली अब्यूज किया गया है इस बच्ची ने अपनी बॉडी को। और प्लीज ओवरडोज मत करिए, ओवर अब्यूज अपनी बॉडी को मत करिए। और उन लोगों से तो मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है जो bodybuilding लाइन में नहीं है, जिम जा रहे हैं फिट रहने के लिए, हेल्दी होने के लिए, आपके ट्रेनर आपको सजेस्ट कर रहे हैं कि ये ले लीजिए, मत लीजिए प्लीज, कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ नेचुरली पॉसिबल है। आप लोग जिम जाने को एक रूटीन बना लीजिए, एक हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करिए, बस आप बेस्ट लाइफ पर रहेंगे। और इस steroids से जितना हो सके वो लोग जो इस लाइन पर नहीं है बच कर रहिए। इतना ही था इस वीडियो में। स्टे सेफ, स्टे अवेयर, अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए peace out.
It's caught in the crossfire. It's caught in.